Hi friends, good morning to all of you. Welcome to Jharkhand education hub. मैं हूं रितेश और आज है 21 मार्च। 21 मार्च से झारखंड के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन्हें हम लोग देखने वाले हैं और झारखंड के Current Affairs को हम लोग बहुत ही डिटेल में कवर करेंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं झारखंड के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। इस क्लास का पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो टेलीग्राम चैनल को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल पे सभी क्लासेस के पीडीएफ मिल जाएंगे, सभी क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे, अपडेट्स मिल जाएंगे और झारखंड की वैकेंसी से रिलेटेड जितने भी नोटिफिकेशन और अपडेट होते हैं वो भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम चैनल को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस क्लास को आप लोग लास्ट तक देखिए और लास्ट में आपको एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है जिसका आप लोग आंसर जरूर दें। और लास्ट में हम लोग झारखंड के प्रीवियस डेज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs का भी रिवीजन करते हैं, तो इस क्लास को आप लोग लास्ट तक जरूर देखें। चलिए चलते हैं हम लोग अपने पहले क्वेश्चन की ओर और देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने झारखंड में ग्रामीण बस सेवा शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी चंपाई सोरेन। झारखंड में चंपाई सोरेन ने झारखंड में ग्रामीण बस सेवा शुरू करने की घोषणा की है, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में मंत्री चंपाई सोरेन ने झारखंड में ग्रामीण बस सेवा शुरू करने की घोषणा की है। इसे झारखंड मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना के नाम से जाना जाएगा। तो इस योजना को झारखंड मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना के नाम से जाना जाएगा। इसके लिए राज्य के 646 मार्गों को चिन्हित किया गया है। इसमें एससी और एसटी वर्ग के लाभार्थियों को बस खरीदने के लिए ब्याज पर सब्सिडी दी जाएगी। तो इसे आप लोग याद रखें। ये है मंत्री चंपाई सोरेन और इन्होंने अभी झारखंड में ग्रामीण बस सेवा शुरू करने की घोषणा की है, जिसे किस नाम से जाना जाएगा? तो जिसे झारखंड मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना के नाम से जाना जाएगा। तो झारखंड मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना के नाम से इसे जाना जाएगा, इसे आप लोग याद रखें। झारखंड में ग्रामीण बस सेवा शुरू की जाएगी। तो चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन। उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को भी एक लाइक जरूर कर दें। तो चलिए चलते हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट उपभोक्ता संतुष्टि सर्वे में देश भर में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दूसरा। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ये कहाँ पे स्थित है? तो ये राजधानी रांची में स्थित है और यह एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। इसने अभी उपभोक्ता संतुष्टि सर्वे में पूरे देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया है, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो झारखंड के रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट जुलाई से दिसंबर के बीच उड़ने वाले एयरपोर्ट पर उपभोक्ता संतुष्टि सर्वे में देश भर में दूसरा स्थान प्राप्त किया है।
तिरुचिरापल्ली देश भर में प्रथम स्थान को प्राप्त किया है। तो अगर पूरे देश की बात की जाए, पूरे देश में झारखंड की बिरसा मुंडा एयरपोर्ट जो रांची में स्थित है, इसने दूसरा स्थान प्राप्त किया है। और बिरसा मुंडा एयरपोर्ट की ईस्टर्न रीजन की बात करें तो ईस्टर्न रीजन में इसमें पहला स्थान प्राप्त किया है। ईस्टर्न रीजन की बात करें, इसमें टोटल 14 एयरपोर्ट है, जिसमें बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ने पहला और पूरे देश की बात करें तो पूरे देश में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट की बात करें तो ये है बिरसा मुंडा एयरपोर्ट। ये कहाँ पे स्थित है? तो ये रांची में स्थित है और इसने अभी पूरे देश में दूसरा स्थान और ईस्टर्न जोन की बात करें, ईस्टर्न रीजन की बात करें तो ईस्टर्न रीजन में पहला स्थान को प्राप्त कर लिया है। उपभोक्ता संतुष्टि सर्वे में इसने पूरे देश से दूसरा स्थान और ईस्टर्न रीजन से पहला स्थान को प्राप्त किया है। हाल ही में झारखंड के किस शिक्षण संस्थान में स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन का आयोजन किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा option D, IIIT Ranchi. IIIT Ranchi में स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन का आयोजन किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए जानते हैं इसके बारे में। हाल ही में रांची स्थित Indian Institute of Information Technology यानी IIIT में 15 मार्च को विद्यार्थियों के बीच नए उद्यमी बनाने के लिए और इनोवेटर के रूप में विकसित करने के लिए स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन का आयोजन किया गया था। तो स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन का आयोजन कहाँ पे किया गया था? IIIT यानी IIIT Ranchi में किया गया था। IIIT Ranchi, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है Indian Institute of Information Technology. Smart India hackathon 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो रांची में किया गया था और रांची के IIIT में किया गया था। IIIT Ranchi तो ये रांची में स्थित है और इसका फुल फॉर्म क्या है? तो Indian Institute of Information Technology. अगर हम लोग इसे कब स्टेबलाइज किया गया था तो वर्ष 2016 में इसे स्टेबलाइज किया गया था और ये रांची में स्थित है। चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो वर्ष 2016 में इसे स्टेबलाइज किया गया था। इसके अभी डायरेक्टर कौन है? तो डॉक्टर विष्णु प्रिय। डॉक्टर विष्णु प्रिय इसके अभी डायरेक्टर है, तो इसे आप लोग याद रखें। झारखंड के किस खिलाड़ी को जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान बनाया गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए सलीमा टेटे। झारखंड की महिला खिलाड़ी सलीमा टेटे को जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान बनाया गया है, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। हाल ही में जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान झारखंड की हॉकी खिलाड़ी सलीमा टेटे को बनाया गया है। 1 से लेकर 12 अप्रैल तक साउथ अफ्रीका में होने वाले जूनियर विश्व कप में भारतीय टीम भाग लेगी। इसी के लिए झारखंड की महिला हॉकी खिलाड़ी सलीमा टेटे को भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान बनाई गई है। जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान बनाई गई है। साथ ही झारखंड से 3 खिलाड़ियों का चयन किया गया है। इन 3 खिलाड़ियों में सलीमा टेटे, इन्हें कप्तान बनाया गया है, ब्यूटी डुंगडुंग और संगीता कुमारी शामिल है। तो झारखंड से टोटल 3 खिलाड़ियों को शामिल किया गया है, जिसमें झारखंड की सलीमा टेटे को जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान बनाया गया है। सलीमा टेटे, तो ये है सलीमा टेटे, इन्हें आप लोग याद रखिए, जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान बनाया गया है। 1 से लेकर 12 अप्रैल तक साउथ अफ्रीका में जूनियर विश्व कप का आयोजन किया जाएगा, जिसमें भारतीय टीम भाग लेगी और इसमें सलीमा टेटे को कप्तान बनाया गया है। जूनियर भारतीय महिला टीम की बात करें तो ये है जूनियर भारतीय महिला टीम। हाल ही में राज्य के किस जिले के माइका खदान की नीलामी की जाएगी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कोडरमा। कोडरमा जिले के माइका खदान की नीलामी हाल ही में की जाएगी, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। हाल ही में कोडरमा जिले में माइका खदान की नीलामी की जाएगी। झारखंड निर्माण के बाद ऐसा पहली बार होगा कि झारखंड के किसी माइका खदान की नीलामी की जा रही है। कोडरमा स्थित परहो माइका ब्लॉक की नीलामी की जाएगी। 5.44 एकड़ में यह फैला हुआ है और 1.15 मीट्रिक टन यहाँ पे माइका रिजर्व है। अगर हम लोग बात करेंगे माइका की तो माइका कुछ इस प्रकार से देखा जाता है। कोडरमा की बात करें तो कोडरमा ये है मैप में कोडरमा। कोडरमा का फॉर्मेशन कब किया गया था? तो 1994 में कोडरमा का फॉर्मेशन किया गया था। कोडरमा में ब्लॉक की बात करें तो कोडरमा में टोटल 6 ब्लॉक है। बात करेंगे कोडरमा की तो कोडरमा किसके साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है? तो ये एक राज्य के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, बिहार के साथ, और झारखंड के 2 जिलों के साथ ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, गिरिडीह और हजारीबाग के साथ ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। बात करेंगे कोडरमा की तो कोडरमा में प्रचुर मात्रा में माइका यानी अभ्रक पाई जाती है। इसी कारण से इसे माइका कैपिटल ऑफ इंडिया यानी भारत की अभ्रक राजधानी के नाम से जाना जाता है। राजधानी की बात आई है तो आप लोग याद रखें, जमशेदपुर को झारखंड की फाइनेंस कैपिटल कहा जाता है यानी वित्तीय राजधानी। जमशेदपुर को ही झारखंड की इंडस्ट्रियल कैपिटल यानी औद्योगिक राजधानी के नाम से भी जाना जाता है। धनबाद में है झरिया। झरिया को कोल कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से यानी भारत की कोयला राजधानी के नाम से जाना जाता है। झारखंड की राजधानी रांची को कहते हैं। झारखंड की उप राजधानी दुमका को कहा जाता है। झारखंड की रिलीजियस कैपिटल यानी धार्मिक राजधानी देवघर को कहा जाता है और माइका कैपिटल ऑफ इंडिया यानी भारत की अभ्रक राजधानी के नाम से कोडरमा को जाना जाता है। तो राजधानी से जुड़ी इतनी सारी चीजों को आप लोग याद रखें। अगर हम लोग कोडरमा की बात करें तो कोडरमा का एरिया कितना है? 1433 किलोमीटर स्क्वायर का इसका एरिया है। और ये कौन से डिवीजन के अंतर्गत आता है? तो ये नॉर्थ छोटानागपुर डिवीजन के अंतर्गत आता है। बात करेंगे नॉर्थ छोटानागपुर डिवीजन की तो इसका हेडक्वार्टर हजारीबाग में स्थित है। झारखंड में डिवीजन की बात करें तो झारखंड में टोटल 5 डिवीजन है। अगर हम लोग कोडरमा की बात करें तो 10 अप्रैल 1994 को कोडरमा का फॉर्मेशन किया गया था। कोडरमा के एरिया की बात करें तो हम लोग देख चुके हैं 1433 किलोमीटर स्क्वायर का कोडरमा का एरिया है। और कोडरमा में पॉपुलेशन की बात करें तो ये है कोडरमा का टोटल पॉपुलेशन और 500 इसका पॉपुलेशन डेंसिटी है।
68% इसका लिटरेसी रेट है और 949 इसका सेक्स रेशियो है। तो कोडरमा से जुड़ी इतनी सारी चीज़ों को आप लोग याद रखें। कोडरमा में ब्लॉक की बात करें तो कोडरमा में टोटल 6 ब्लॉक है। ये है कोडरमा के 6 ब्लॉक, आपने याद कर ली और इनके पोजीशन को भी आप याद कर सकते हैं। आपसे पिछले वीडियो में ये क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में राज्य में कहाँ पे सैफ you under 18 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप को शुरू किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा जमशेदपुर, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सैफ you under 18 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप तो ये जमशेदपुर में शुरू किया गया है और 15 मार्च से इसकी शुरुआत की गई है। जमशेदपुर में स्थित है JRD Tata sports complex, वहां पे इसकी शुरुआत की गई है। तो आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में राज्य के किस जिले के जगदीप सरकार के किताब को विश्व के 600 यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई जा रही है? तो जो भी इसका सही आंसर होगा आप लोग कमेंट करके आंसर दें और उसके बारे में डिटेल में लिखिए। तो चलिए झारखंड के प्रीवियस डेज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs का हम लोग रिवीजन करते हैं। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कितने समुदायों को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने का एक बिल राज्यसभा में पेश किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा 10। 10 समुदायों को अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल्ड ट्राइब में शामिल करने का एक बिल राज्यसभा में पेश किया गया था। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा के द्वारा राज्यसभा में यह बिल को पेश किया गया था। हाल ही में झारखंड के किस शिक्षण संस्थान के अध्यापक को यंग रिसर्चर अवार्ड 2022 का चयन किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा option B Ranchi university. Ranchi university के अध्यापक को यंग रिसर्चर अवार्ड 2022 के लिए चयन किया गया है, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में कब चौरा चौरी घटना को 100 वर्ष पूरे हो गए हैं? तो चौरा चौरी घटना की बात करें, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 4 फरवरी। 4 फरवरी 1922 में चौरा चौरी घटना हुई थी और 4 फरवरी 2022 में इसे 100 वर्ष पूरे हो गए हैं। तो इसे भी आप लोग याद रखें। कब से राज्य के सभी जिलों में वॉलीबॉल प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया था? तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 25 फरवरी। 25 फरवरी से 2 दिवसीय राज्य के सभी जिलों में वॉलीबॉल प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया था, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस देश की टीम के द्वारा झारखंड की आदिवासी संस्कृति पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जाएगी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जमैका। जमैका के द्वारा झारखंड की आदिवासी संस्कृति पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई जाएगी, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे नए हो तो चैनल के साथ बने रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.